बर्गर किंग के ऊपर प्रीवियस वीडियो जो मैं अपलोड किया था दोस्तों, सात आठ दिन में नहीं हुए वीडियो अपलोड करके। I think मैं 12 अगस्त या 13 अगस्त के लिए वीडियो अपलोड किया था और वो सपोर्टेड वीडियो था, फ्रेश बाइंग वीडियो नहीं था, सपोर्टेड वीडियो था। उस सपोर्टेड वीडियो में मैंने आपको क्लीन एंड नीट तरीके समझा दिया था दोस्तों। स्टॉक चाहे वो अर्निंग्स पॉजिटिव लाने दीजिए, नेगेटिव लाने दीजिए, ये ओवर सोल्ड यानी ओवर बॉट जोन के अंदर जो ऊपर जा रहा है ये हंड्रेड परसेंट ओवर सोल्ड में आके फिर ओवर बाइंग होगा, तब तक बर्गर किंग स्टैंडर्ड नहीं बनेगा। ये मैं खुद बोला था, मैं आज के वीडियो में बोल रहा हूं और दावा दे रहा हूं। स्टॉक के अंदर रिवर्सल ट्रेंड होने के बाद परफेक्ट पोस्चर के साथ जो अभी नेक्स्ट रैली जो आने वाली है बर्गर किंग में फ्रेश बाइंग की, वो डायरेक्ट हमें 180 और एक सौ नव, one ninety five, one eighty, one ninety five दो लेवल दिखाने वाली है। और ये जो करेक्शन हो रहा है स्टॉक फाइनल ब्रेकआउट का जो सेकंड ब्रेकआउट है उस लेवल पे हो रहा है। और स्टॉक के अंदर 40 से 30 आरएसआई के बीच में जो कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी के साथ ये जो डायरेक्ट बॉटम फिशिंग कर रहा है नहीं पता, सिंपल बॉटम फिशिंग कर रहा है नहीं पता, कंसोलिडेशन तो फॉर्म ही नहीं कर रहा है क्योंकि डायरेक्ट कट कर रहा है दोस्तों। अब देखिए इसके अंदर वो पैनिक होने वाली बात है कि और इस स्टॉक ज़्यादा नीचे जाएगा तो कहाँ तक जाएगा। स्टॉक के अंदर जो फाइनल ब्रेकआउट बना है दोस्तों 125 बना है। अगर हम लोग फ्रेश बाइंग लेने की कोशिश करेंगे इन बिटवीन 132 140 के बीच में ही लेना पड़ेगा। तो उसके हिसाब से टेक्निकल में कैसे काम करना है आगे चल के आपको टेक्निकल सपोर्ट देते हुए बताऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सुहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं बर्गर किंग। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। बर्गर किंग का वन डे का कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और आगे चल के वीडियो में मैं आपको 15 मिनट्स का intraday candle chart analysis करके बताऊंगा इंट्राडे के अंदर ट्रेड और पोजीशन कैसे पकड़ना है। स्टॉक में previous time mid of consolidation का कंसोलिडेशन पकड़ के जो स्टॉक 125 का सपोर्ट लेके बढ़ा था, जब मैंने आपको एवरेज देके 170 लेवल पे प्रॉफिट दिया था, 185 पे भी प्रॉफिट दिया था दोस्तों। स्टॉक के अंदर जो पहला ब्रेकआउट फिर से बना है 125 पे ही बना है। दूसरा जो ब्रेकआउट है 145 और 140 के बीच में बना है। और स्टॉक अगर रिवर्सल ट्रेंड आके मूवमेंट अपर ट्रेंड करने की कोशिश करेगा तो स्टॉक में 145 से लेके 140 का रिवर्सल ट्रेंड आएगा। ये बेस्ट बाइंग प्राइस होगा क्योंकि डायरेक्ट 40 आरएसआई को ब्रेक करके जा रहा है। ये कंसोलिडेशन तो फॉर्म नहीं कर रहा है, मिड ऑफ बॉटम फिशिंग he form कर रहा है। और नीचे पलटते हुए जब स्टॉक में लूज कैंडल फॉर्मेशन आ जाएगा तो समझ जाना चाहिए कि स्टॉक में टोटली बाइंग प्रेशर आ रहा है। तो सजेशन मेरा आपसे ये रहा, आप 150 पे भी बाई कर सकते हैं, 140, 145 किधर पे भी आप बाई करिए। स्टॉक में शॉर्ट टर्म टारगेट्स 170 है, प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स 190 है, फाइनल टारगेट्स मैं 210 लेवल दे रहा हूँ बर्गर किंग में। और अगर स्टॉक यहाँ से नीचे जाने लगेगा तो 125 का मैं आपको एवरेज दे रहा हूँ। जो ऑलरेडी कहीं पर भी बाई करे हैं दोस्तों, आप 145 से 140 के अंदर कहीं पर भी फ्रेश बाइंग पकड़ के चल सकते हैं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
बर्गर किंग का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है, national stock exchange. 15 minutes intraday के हिसाब से कंटिन्यूअस रिवर्सल करेक्शन के अंदर बर्गर किंग आज ज़्यादा गिरा है दोस्तों। पर बर्गर किंग की एक खासियत है कि कभी भी स्टॉक में बॉटम फिशिंग होता है तो रैली लगभग तीन रुपए की दे जाता है। तो सजेशन मेरा आपसे ये रहेगा, आज के दिन ये जो बॉटम फिशिंग कर रहा है, करते हुए कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश कर रहा है। ऑल टाइम लो जो इंट्राडे के अंदर माइनस टू लेवल पे ये रैली देता है, अभी भी उसी लेवल पे आके रुका है। तो सजेशन मेरा आपसे ये रहेगा, मंडे सॉरी कल के लाइव मार्केट में भी आप टोटली बाइंग पे काम कर सकते हैं। Twenty third August 2021 Monday Burger King का क्लोजिंग है 148.25 पैसा। यह मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ फॉर ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 2021 ट्यूसडे के लिए। ट्यूसडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।